जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat. Jan-Man Ki Baat में आज बात करेंगे अमित शाह की कल चाईबासा में हुई विजय संकल्प रैली की और तलाशेंगे इसके मायने और जानेंगे कि क्या है इसके निहितार्थ. भाजपा अब आ, कौन सा कार्ड खेलेगी, उसके निशाने पर अब कौन सा टारगेट वोटर है और बिहारियों की या कथित रूप से जो बाहरी जिन्हें झारखंड मुक्ति मोर्चा और हेमंत सोरेन कहते हैं, वे भाजपा के लिए कितने मायने रखते हैं और भाजपा अब आगे चुनाव के मोड में आ गई है और उसकी क्या रणनीति होगी, इन सब बातों पर चर्चा करेंगे. लेकिन इसके पहले आ, आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन ऑन कर दें बेल बटन दबाकर, ताकि मेरे नए वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे. साथ ही वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे बताते रहें कि आपको ये वीडियोस कैसे लग रहे हैं. तो झारखंड में पिछले विधानसभा चुनाव में चोट खाई भारतीय जनता पार्टी अब सत्ता के लिए फिर से आदिवासियों का सहारा तलाश रही है. कल चाईबासा में अमित शाह की विजय संकल्प रैली को ध्यान से देखें तो इसके कुछ बड़े निहितार्थ निकलते हैं. पहला तो यह कि अब झारखंड में मुख्य लड़ाई आदिवासी वोटों के लिए होगी. अमित शाह की रैली भले चाईबासा में थी, लेकिन यहां से पूरे झारखंड की अलग अलग जनजातियों को उनकी अपनी भाषा में संदेश दिया गया और इसके लिए भाजपा ने अलग अलग आदिवासी नेताओं का सहारा लिया जो कि अलग अलग जनजाति से आते हैं. दूसरा यह कि अमित शाह ने उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान का मुद्दा उठाकर कोल्हान की दुखती रग को छेड़ने की कोशिश की. तीसरा यह निकला इसका निहितार्थ कि कोर कमेटी की बैठक में, चाईबासा में कल कोर कमेटी की बैठक हुई, लोकसभा चुनाव के लिए कोल्हान की जो कोर कमेटी बनाई गई है उसकी बैठक में अमित शाह ने स्पष्ट संदेश दिया, साफ तौर पर कहा कि आजसू को जुड़वा भाई मानकर चलना है और हर हाल में उसे साथ में और विश्वास में लेकर चलना है. यह निर्देश या यूं कहें कि आदेश अमित शाह ने झारखंड भाजपा को दे दिया है और यह कवायद कुड़मी वोटरों को साधने के लिए की गई है, क्योंकि आदिवासी दर्जा देने की अपनी मांग को लेकर कुड़मी काफी आंदोलित हैं और भाजपा में उस स्तर का या उस कद का कोई कुड़मी नेता नहीं है जो अपने समाज की ओर से भारतीय जनता पार्टी से संवाद कर सके या पार्टी का नजरिया, पार्टी की लाइन कुड़मी समाज तक पहुंचा सके, उन्हें आश्वस्त कर सके. तो अब भाजपा ने भी कमोबेश वही लाइन अपना ली है जिस पर जे एम एम चल रहा है. फर्क सिर्फ बिहारी और बाहरी वोटर्स का है.
अंतर सिर्फ इतना है कि जे एम एम के लिए बिहारी और बाहरी लोग चुनावी दुश्मन हैं, तो बीजेपी के लिए बिहारी और बाहरी घलुआ हैं। घलुआ समझते होंगे आप, वही जो आपका दूध वाला दूध देने के बाद ऊपर से अपने पाव में से थोड़ा सा दूध डाल देता है, इसे ही घलुआ कहते हैं। कई जगह इसे फाव भी कहते हैं। अंग्रेजी में बोले तो इसे फॉर ग्रांटेड लेना भी कह सकते हैं। तो बिहारी और गैर झारखंडी वोटर, जिन्हें अक्सर बाहरी कहा जाता है, उनके सामने अब कोई चॉइस नहीं बची है। भाजपा का ऐसा मानना है, क्योंकि जे एम एम के लिए या झारखंडी दलों के लिए वो दुश्मन है, तो उसकी मजबूरी है कि वो भाजपा को ही वोट करेगा। इसलिए अब बिहारी या गैर आदिवासी गैर झारखंडी वोटर भाजपा के लिए मायने नहीं रखते, वो उनको लुभाने की उतनी कोशिश नहीं करेगी। इसलिए उसका ध्यान सीधे सीधे आदिवासी वोटरों पर है। तो झारखंडी पार्टियां तो बाहरी को और बिहारी को गाली देते ही देती आई हैं, उनको डोमिनेटिंग बताती आई हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी कह चुके हैं कि बिहारी और यूपी के लोग जो हैं वो झारखंड आंदोलन के समय अत्याचार करते थे, आंदोलनकारियों को गाली देते थे, उनके साथ मारपीट करते थे, महिलाओं के साथ बलात्कार करते थे और उन्हें भोजपुरी में गाली देते थे। ये सब बातें हेमंत सोरेन कह चुके हैं पहले ही। तो ऐसे में इन बिहारियों और बाहरियों के सामने भाजपा का पल्लू थामने के अलावा और कोई चारा बचता भी नहीं है। कल चाईबासा में अमित शाह की रैली के मंच से किसी बिहारी मूल के सांसद या विधायक को बोलने का मौका नहीं मिला। बोलना तो दूर, मंच पर जगह भी नहीं मिली। दूसरी तरफ मेनका सरदार और मनोज लेयांगी जैसे नेताओं को अमित शाह की सभा में उनके मंच से बोलने का मौका देकर भाजपा ने खुद अपने नेताओं और कार्यकर्ताओं को अचरज में डाल दिया। सरायकेला और जमशेदपुर से रैली में गए कई नेता कार्यकर्ता इस बात की चर्चा करते भी नजर आए। यहां तक कि रैली में कोल्हान के किसी जिले के भाजपा के जिलाध्यक्ष को मंच पर बैठने का मौका नहीं मिला। वहीं सरायकेला और कोल्हान के इलाके में भाजपा को जमाने में, पांव खड़े करने में, उस वक्त जब भाजपा की इस इलाके में कुछ हैसियत नहीं थी, कोई पूछता नहीं था, उस समय भाजपा को इस इलाके में जमाने वाले विनोद श्रीवास्तव को भी दरकिनार कर दिया। विनोद श्रीवास्तव अभी आदित्यपुर के मेयर हैं। अमित शाह की रैली में सिर्फ तीन गैर आदिवासी नेता ऐसे थे जिनको बोलने का मौका मिला, यानी तीन ही नेता थे जो आदिवासी समुदाय से नहीं आते थे और उन्हें बोलने का भी मौका दिया गया। क्यों दिया गया ये मैं आपको बताता हूं। ये तीन लोग थे पूर्व सी एम raghubar das, जमशेदपुर के सांसद विद्युत वरण महतो और भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर दिनेशानंद गोस्वामी। इनमें raghubar das को पूर्व सी एम होने के नाते बोलने का मौका दिया गया, लेकिन सिर्फ यही एक वजह नहीं थी। एक वजह यह भी थी कि वे पिछड़ी जाति और वैश्य जाति से आते हैं, साहू जाति से आते हैं, जिसकी संख्या झारखंड में काफी ज्यादा है, इसलिए raghubar das को मंच से बोलने का मौका दिया गया।
दूसरे विद्युत वरण महतो, वो उनको इसलिए मौका नहीं दिया गया कि वो जमशेदपुर के सांसद हैं, बल्कि इसलिए मौका दिया गया कि वे कुड़मी जाति से आते हैं और कुड़मी फिलहाल आंदोलन की राह पर हैं। उनकी मांग है कि उन्हें अनुसूचित जनजाति यानी एस टी का दर्जा दिया जाए। आज भी जमशेदपुर में एक बड़ी सभा हुई टूसू के नाम पर और उसमें मुद्दा यही था कि कैसे अपने लोगों को एकजुट किया जाए और कुड़मी स्टेटस की मांग को तेज किया जाए। तो विद्युत वरण महतो को इसलिए मौका दिया गया क्योंकि वे इकलौते सांसद हैं भाजपा के जो कुड़मी जाति से आते हैं। तीसरे थे डॉक्टर दिनेशानंद गोस्वामी, पूर्व अध्यक्ष रहे हैं, बहरागोड़ा से भाजपा की टिकट पर विधायक का चुनाव लड़े थे, पिछली बार नहीं जीत पाए थे। उसके पहले उपचुनाव लड़े थे जमशेदपुर सीट से लोकसभा का, उस समय भी नहीं जीत पाए थे। विद्यार्थी परिषद के पांच बार राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं डॉक्टर गोस्वामी, लेकिन उनको बोलने इसलिए नहीं दिया गया कि उनकी भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं या विद्यार्थी परिषद के पांच बार राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं। उन्हें इसलिए बोलने दिया गया क्योंकि उन्हें उड़िया में बोलना था, उन्हें उड़िया में बोलने की शर्त रखी गई थी। और बता दें आपको कि सरायकेला सरायकेला खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम के वे इलाके जो उड़ीसा से सटते हैं बड़बिल के आसपास के, और पूर्वी सिंहभूम का बहरागोड़ा का इलाका उड़िया भाषी लोगों का, का इलाका है, वहाँ काफ़ी अधिक संख्या में उड़िया भाषा भाषी लोग रहते हैं, इसलिए डॉक्टर गोस्वामी को उड़िया में बोलने के लिए कहा गया। तो ये थी इन तीन नेताओं, गैर आदिवासी नेताओं को मंच पर बोलने देने की जो हकीकत है वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। हालांकि पूर्व मुख्यमंत्री arjun munda भी अच्छी उड़िया बोल लेते हैं, लेकिन आदिवासी होने के कारण उन्होंने वहाँ की स्थानीय हो भाषा में और हिंदी भाषा में संबोधन दिया। इन तीन नेताओं के अलावा जिन दो लोगों को मंच पर देखकर कार्यकर्ता चौंके, वे थे मनोज लेयांगी और मेनका सरदार। लेकिन उनका होना यूं ही नहीं था, उनके होने के पीछे भी वजह थी, और वजह यह थी कि मेनका सरदार भूमिज जनजाति जाति से आती है, जो पोटका जादूगोड़ा इलाके में, पूर्वी सिंहभूम का जो इलाका है उसमें काफ़ी अच्छी संख्या है। तो मेनका सरदार भूमिज जनजाति से आती है, इसलिए उनको वहाँ बैठाया गया था, क्योंकि उनके लेवल का, उनके कद का कोई दूसरा नेता बीजेपी के पास नहीं है। लेकिन मनोज लेयांगी को क्यों मंच दिया गया, इसे कोई नहीं समझ पा रहा है, खासकर तब जब मंच संचालन के लिए वो समाज से आने वाले भाजपा के पूर्व नौकरशाह जेबी तुबिद मंच पर पहले से थे, लेकिन पश्चिमी सिंहभूम से भाजपा के पूर्व मंत्रियों और पूर्व विधायकों, जिनमें बड़कुंवर गागराई थे, जवाहर बानरा थे, पुतकर हेम्ब्रम थे, शशिभूषण सामड़ थे और गुरचरण नायक थे। ये सभी पूर्व विधायक रहे हैं भाजपा के टिकट पर और बड़कुंवर गगराई तो पूर्व मंत्री भी रहे हैं, लेकिन इनमें से किसी को मंच पर जगह नहीं मिली। इन लोगों को कोल्हान लोकसभा चुनाव के लिए बनाई गई कोर कमेटी में शामिल किया गया है और कोर कमेटी की बैठक रैली से ठीक पहले थी, तो कोर कमेटी की बैठक के बाद अमित शाह मंच के लिए निकल गए। दूसरे प्रमुख नेता जो उस बैठक में थे वो पहले ही मंच के लिए निकल गए थे। इन इन नेताओं को फिर बाद में मंच पर जगह नहीं मिली। ये लोग नीचे बैठकर अमित शाह का संबोधन उन्होंने सुना और पूरा पूरी रैली में हिस्सा लिया। तो बहरहाल मनोज लियांगी की बात हो रही थी, तो फिर आखिर मनोज लियांगी को क्यों जगह मिली? मनोज लियांगी करीब करीब आउटडेटेड हो चुके हैं। एक बार खरसावां सीट से किस्मत आजमाई थी उन्होंने और आखिरी बार दो हज़ार नौ में चाईबासा से भाजपा प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ा था और दीपक बिरुआ से हार गए थे। दीपक बिरुआ फिलहाल झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक हैं वहां दो बार से। तो ऐसा अंदाज लगाया जा रहा है कि शायद आर एस एस की पृष्ठभूमि से, उनके इसके बैकग्राउंड से आने के कारण मनोज लियांगी को न सिर्फ मंच पर जगह दी गई बल्कि उन्हें बोलने का मौका भी दिया गया। तो जनजातियों को उनकी भाषा में संबोधन करने की कड़ी में arjun munda ने हो भाषा में बोला, दुमका के सांसद सुनील सोरेन ने संथाली में संबोधन दिया और खूंटी से विधायक पूर्व मंत्री नीलकंठ मुंडा ने मुंडारी में अपनी बात रखी। इसके अलावा दिनेशानंद गोस्वामी ने ओडिया भाषा में अपना भाषण दिया। रैली में अमित शाह ने भरपूर आदिवासी कार्ड खेला। उन्होंने हेमंत सोरेन सरकार को ललकारते हुए कहा कि आप युवाओं को रोजगार नहीं दे सकते तो गद्दी छोड़ दीजिए, हम संभाल लेंगे। अब अमित शाह से पूछेगा कौन कि केंद्र की उनकी सरकार ने पिछले आठ सालों में कितने छात्र छात्राओं को नौकरी दी है, या झारखंड में पिछले बाईस सालों में करीब अठारह साल तक उनकी ही पार्टी का शासन रहा तो कितनी सरकारी नौकरियां दे दी गई। ये सवाल अमित शाह से अब कौन पूछेगा। तो उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान बनाम कोल्हान में उन्नीस सौ चौंसठ के सर्वे और संथाल परगना में बांग्ले बांग्लादेशी घुसपैठ और जनजातीय लड़कियों से शादियां करके जमीन हड़पने का मुद्दा भी अमित शाह ने उछाला। इधर इसके पहले टाटा कॉलेज चाईबासा में कोल्हान की लोकसभा चुनाव की कोर कमेटी की बैठक में अमित शाह ने साफ साफ कहा कि आजसू को साथ लेकर चलें। मतलब साफ है कि कुड़मी वोटरों को आजसू के जरिए साधा जाएगा। दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में raghubar das की जिद की वजह से भाजपा की परंपरागत सहयोगी रहने वाली आजसू ने आ, आ, अलग चुनाव लड़ा था, उनके साथ सीटों का तालमेल नहीं हो पाया था और इसका खामियाजा दोनों दलों को भुगतना पड़ा था। आजसू महज दो सीटों पर सिमट गई थी, सुदेश महतो जीत पाए थे और गोमिया से लंबोदर महतो जीत पाए थे। लेकिन सबसे बड़ा झटका झटका भारतीय जनता पार्टी को लगा था।
आ, उसे न सिर्फ अपनी सत्ता गंवानी पड़ी थी, बल्कि वह पच्चीस सीटों के शर्मनाक आंकड़े पर सिमट गई थी. अब अमित शाह ने आजसू को उसकी पुरानी जगह देने का फैसला किया है. बता दें कि कुछ दिन पहले ही आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो ने दिल्ली में अमित शाह से मुलाकात की थी. भाजपा कार्यकर्ताओं को अमित शाह का संदेश उसी मुलाकात का नतीजा है, ऐसा समझा जा सकता है. लेकिन इतने कैलकुलेशन और इतने होमवर्क के बाद भी विजय संकल्प रैली में उनकी भागीदारी बहुत कम रही, जिनको साधने के लिए ये सारा प्रयोजन किया गया था, यानी सिंहभूम और कोल्हान का आम आदिवासी. जानकारी है कि पहले अमित शाह की विजय संकल्प रैली में दो लाख लोगों के जमा होने का, उन्हें लाने का लक्ष्य रखा गया था. बाद में इसे घटाकर एक लाख कर दिया गया. लेकिन सभा को संबोधित करते हुए खुद अमित शाह ने कहा कि इस रैली में बत्तीस हजार कुर्सियां लगाई गई थी और वे सबकी सब भर गई हैं. हालांकि मैंने कार्यक्रम कवर करने गए कई पत्रकारों से बात की, रैली में गए भाजपा के नेताओं कार्यकर्ताओं से भी बात की, सबका अंदाजा यही था कि करीब बीस से पच्चीस हजार के आसपास लोग वहां जुटे थे. और यह तब था जब कई कई दिनों से इसकी तैयारी चल रही थी अमित शाह के कार्यक्रम की, और पूरे झारखंड से भाजपा के सभी सांसद, विधायक, प्रमुख नेता, कार्यकर्ता इसको सफल बनाने में जुटे हुए थे. बहरहाल भाजपा कल से ही चुनावी मोड में आ गई है और अब इन सारी कवायदों का क्या नतीजा निकलता है यह तो मई दो हज़ार चौबीस में होने वाले लोकसभा चुनावों और उसी साल दिसंबर में होने वाले विधानसभा चुनाव के नतीजों से पता चलेगा. लेकिन तब तक इतना तो तय है कि कोयल, कारो, कोयना, खरकई और स्वर्णरेखा से लेकर दामोदर और गंगा की धारा में अभी बहुत सा पानी बहना बाकी है. देखते रहिए Jan-Man Ki Baat मेरे यानी आनंद कुमार के साथ. मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक दीजिए इजाजत. धन्यवाद, नमस्कार.